Hello दोस्तों Welcome to Stay Smart तो दोस्तों आपने इस वीडियो को play किया है इसका मतलब आप एक blogger हो जब भी हम अपना blog start करते हैं तो सबसे important होता है niche हमें किस niche पर अपना blog start करना चाहिए तो ऐसे में हमें थोड़ी बहुत difficulty होती है तो हम किसी भी niche पर अपना blog बना लेते हैं हमें लगता है कि इस niche पर मैं काम कर सकूँगा तो उस niche पर हम अपना blog बना लेते हैं लेकिन दोस्तों होता क्या है जब आप कोई भी niche को select कर लेते हो तो उस पर जब आप post लिखना शुरू करते हो आप 5, 10, 15, 20 post लिखते हो उसके बाद आपको समझ नहीं आता कि मैं किस topic पर new post लिखूँ किस type का मैं article create करूँ किस keyword पर मैं काम करूँ यह आपको समझ नहीं आता लेकिन दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपको कुछ niches बताने वाला हो जिन पर आप राम से काम कर सकते हो और इन पर article लिखने के लिए आपको topics झूनने नहीं पड़ेंगे I mean article किस पर लिखूँ किस पर लिखूँ किस पर लिखूँ यह आपको सोचना नहीं पड़ेगा तो दोस्तों अगर आप इन niches के बारे में अच्छा revenue भी बना सकते हो तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप इस वीडियो को जल्दी से एक like कर दीजिए और अगर आप हमारे चैनल पर नए आ गए हो तो इस चैनल को जल्दी से subscribe कर लीजिए और past में जो bell icon है उसे भी press कर दीजिए क्योंकि यहाँ पर इसी तरह के interesting videos आते रहते हैं so bell icon दबाना बिल्कुल भी ना भुले तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तों चलिए अब हम बात करते हैं main इस वीडियो की topic पर तो जैसे आपने thumbnail में और title में पढ़ा है top 10 niches यानि कि दोस्तों ये top 10 niches नहीं बताने वाला मैं इस वीडियो में top 10 ही एक niche है I mean सिर्फ एक ही niche इस वीडियो में मैं आपको बता रहा हूँ top 10 niches आपने पढ़ा होगा लेकिन वो top 10 जो है वही एक niche है दोस्तों अगर आप अभी भी confused हो तो let me explain तो दोस्तों आपको top 10 list के उपर अपना blog बना रहा है दोस्तों जैसे कि top 10 highest paid actors in the world जैसे कि top 10 prime ministers in the world जैसे आप कुछ भी बना सकते हो आपको अपने दिमाग से सुनचना है किस चीज के बारे में लोग search करते होंगे बस आपको एक area आए जाए और आप उस पर एक article अपना एक post लिख सकते हो तो इस तरह से मैं आपको और example देता हो जैसे top 10 cricketers in the world top 10 footballers in the world top 10 highest paid actors top 10 bollywood actors top 10 hollywood actors top 10 tollywood actors कुछ भी आप इस तरह के top 10 लगा कर आपको जो अच्छा लगे आप उस पर post लिख सकते हो और आपको एक blog बनाना है और articles के लिए आपको बिल्कुल भी ज्यादा मेहनत नहीं करनी है अपने आप ही ideas मिलते जाएंगे कि हम post किस पर लिखे हम article किस पर लिखे top 10 ये top 10 वो top 10 पता नहीं कुछ भी आप लिख सकते हो तो दोस्तों अगर आप इस niche पर blog बना लेते हो तो आपके articles में किस तरह की मदद मिलती है help मिलती है वो मैं आपको बताता हूँ आपने एक article लिखा top 10 cricketers in the world और आप उन cricketers का नाम आप mention करोगे अपने post में article में जिस भी चीज के बारे में आप लिख रहे हो वो आपके tags में होंगे categories में होंगे आपके article में होंगे तो जब भी कोई बंदा उस cricketer या फिर उस actor जिसके भी बारे में आप लिख रहे हो उस पर भी आप कोई सर्च करता है Google में तो चांसे से आपका post भी वहाँ पर show करे अगर आप थोड़ा बहुत SEO अच्छा कर लेते हैं तो इस niche पर blog बनाने का ये भी एक बड़ा benefit आपको मिल सकता है और आप इस top 10 की niche में आप सारी दुनिया में चाहे आप किसी भी चीज़ पर आप article लिख सकते हो top 10 facts in Hindi sorry top 10 facts about world इस तरह जो भी आपके मन में आए top 10 लगा कर आप अच्छा एक article लिख सकते हो top 10 visiting place in the world top 10 best places in India इस तरह कि आप post लिख सकते हो और आप चाहो तो किसी भी country pacific भी आप ये blog बना सकते हो I mean आप article कोई लिख रहे हो तो किसी भी country में rank भी कर आ सकते हो तो आपको just करना क्या है आपको एक अच्छा domain लेना होगा top 10 से related हो अच्छा domain हो आप एक domain purchase कर लिजे .com वल अगर करोगे तो आप worldwide कहीं भी rank कर आ सकते हो I mean कहीं पर से भी आपको traffic आ सकता है अगर आप English में post लिखते हो तो आप worldwide से traffic ले सकते हो अगर आपको English उतनी अच्छी नहीं आती है आप Hindi में लिखते हो तो India इंडिया काफी है इंडिया से आपको अच्छा खासा traffic मिल सकता है बस आप जिसके भी बारे में post लिख रहे हो जैसा cricketers होगए Bollywood actors वगेरा जो भी हो बस उनका introduction थोड़ा सा आपको देना है और जो आप उसमें बता रहे हो जिसे highest paid तो वो कितना चार्ज करते हैं अपनी एक movie के लिए वो आपको थोड़ा बहुत लिखना है बस और ज्यादा कुछ करना है नहीं इस niche पर थोड़ा बहुत SEO आप कर लोगे तो चल जाएगा तो और अगर आप इस niche पर 3-6 महने तक अगर आप काम करते हो I mean monthly 15-20 articles आप डालते हो 6 महने आप काम करते हो तो दोस्तों आप अच्छे खासी earning यहाँ से बना सकते हो जी हाँ गाइस 400 से 500 डॉलर तो आप easily बना सकते हो अगर आप 6 महने महनत करते हो इस niche पर तो दोस्तों आपको बस एक अच्छा domain लेना है Top 10 से related उसके बाद और सबसे बड़ी बात इसमें ज्यादा competition नहीं है और SEO difficulty भी उतनी ज्यादा matter नहीं करेगी तो दोस्तों अगर आप एक new blogger हो new start करना चाहते हो तो इस niche पर आप start कर सकते हो तो दोस्तों इस से related अगर आपकी कुछ भी query हो तो आप नीच से comment में पूछ सकते हो मैं instant आपको reply करने की कोईशिश करूँगा तो दोस्तों मैं उमीद करता हूँ मैंने अच्छे से इस niche के बारे में आपको बताया होगा तो दोस्तों अगर आपको थोड़ी से भी ये वीडियो अच्छी लगी हो helpful लगी हो तो इस वीडियो को like कर दीजिए और channel पर नए हो अभी तक subscribe नहीं किया है तो channel लोगो subscribe कर दीजिए साथ इसाथ bell icon को दबाना बिलकुल भी नहीं भूलना और दोस्तों अगर आपको कुछ भी पूछना हो इस niche से related या फिर blogging से related तो दोस्तों description में मेरे instagram की link होगी आप मुझे वहाँ directly message कर सकते हो मैं आपको instant reply करूँगा तो दोस्तों काम करिए इस niche पर रेदल्ट जरूर मिलेगा तो चिल्गे मिलते हैं एक और एगल इंटरस्टिंग वीडियो के साथ तिल दिन थांक्स लोट पो वाचिंग बाबाई